दरस्वनेर पचास कबरों के बाद इस वक्त की बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं शिर्फ सेना से जुड़ी ये खबर है दरसल पार्टी ने अपने मुखपत्र सामना के जरिये रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन पर बड़ा हमला बोला है शिर्फ सेना ने उन्हें सबसे कमजोर और निश्क्रिय रक्षा मंत्री बताया है सामने में पार्टी ने कहा है कि इंदोस्तान की सेनिश अमता पर उन्हें पूरा भरोसा है लेकिन निटित कमजोर है पेरिशाना दरस्टल सीधे तोर पर रक्षा मंतरी निर्मला सीतारवन पर आधा गया है रक्षा मंतरी पर शिवसीना का ये बड़ा हमला उनके मुख़पत्र सामना के जरिये करा गया है और उने ने कहा है कि अत्यंत दुर्बल और निश्क्रिय बिना चेहरे वाले व्यक्ति को रक्षा मंत्री के पद पर बैठा कर हम देश का नुकसान कर रहे हैं। अतंगवादियों ने नहीं की होती। उसे दुबारा संपर साथने की कोशिश करेंगे लेकिन आपको एक बार फिर से बता दें कि सामना की मुख्य पत्र में इस सरकी बाते लिखी गई हैं। पहले भी हमने देखा है कि शिवसेना की जो नाराजगी हो खुल कर बीजेपी नेताओं के लिए निकली है। और एक बार फिर से यही नाराजगी संपादकिये में भी दिखाई दी है। निर्मरासी तरमन को एक कमजोर रक्षा मंत्री के तौर पर यहां बताया गया। अनुने कहा कि जो फैसला रमजान के मौके पर सीस्फार कर लिया गया दरसल वो देश हित में नहीं था। और उसी की वजह से औरंजेव जैसे जवान की जान गई थी। शेसेना ने कहा कि दुर्बल निश्क्रियर शक्स को रक्षा मंत्री बनाना काफी नुकसान दाया के रेश के अलकि उन्हें भारत की जो सेन शमता है उस पर सवाल नहीं उठाए। लेडिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले।